हेलो फ्रेंड्स तो आज हम यहाँ पे बनाने जा रहे हैं बहुत ही बढ़िया सी हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। बिल्कुल 10 मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो आज हम यहाँ पे बनाएँगे red pumpkin Dosa recipe. बहुत ही ज़्यादा healthy recipe है। आपके घर में छोटे से लेकर बड़ों तक ये सभी को पसंद आएगी और इस रेसिपी को जो है आप बच्चों के टिफ़िन में बना के दे सकते हैं या फिर ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम यहाँ पे यूज़ करेंगे चावल। तो लगभग हमने एक कटोरी चावल यहाँ पे यूज़ किए हैं। अगर ग्राम्स में मेजर करेंगे तो लगभग ये 300 ग्राम चावल है, यानी एक पाव से मतलब 250 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा आपको यहाँ पे चावल यूज़ करना है। अब चावल को हम पानी के साथ अच्छे से वॉश करेंगे दो से तीन बार। तो यहाँ पे हमने चावल को अच्छे से वॉश करके रेडी कर लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी और इसे भीगने के लिए छोड़ देंगे लगभग एक घंटे के लिए। तो एक घंटा यहाँ पर हो चुका है। चावल जो है हमारे बिल्कुल अच्छे से भीग चुके हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसे साइड में रख देंगे। उसके बाद हम यहाँ पे लेंगे एक मिक्सर का जार और उसमें हम ऐड कर देंगे रेड पम्पकिन। तो लगभग हाफ़ के जी हमने यहाँ पे रेड पम्पकिन लिया है। अगर कटोरी से मेजर करेंगे तो लगभग हमने डेढ़ कटोरी यहाँ पे रेड पम्पकिन यूज़ किया है। तो उसे हमने इस प्रकार से कद्दूकस कर लिया है। आप चाहे तो छोटे टुकड़ों में भी कट कर सकते हैं। साथ ही में हमने यहाँ पे यूज़ किया है फ्रेश कोकोनट लगभग थ्री टी बी एस पी। अगर आपके पास फ्रेश कोकोनट ना हो तो आप सूखा नारियल भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही में हमने यहाँ पे यूज़ किया है पाँच से छः करी लीव्स। अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसका स्मूथ सा पेस्ट बनाएँगे। याद रखिए हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। अब ये पेस्ट बनके तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम उसमें ऐड करेंगे हमारे चावल। तो ऊपर से हम चावल को निकाल लेंगे, पानी को हम ऐसे ही छोड़ देंगे नीचे। और सारे चावल हमने इसमें ऐड कर दिए हैं। चावल को ऐड करने के बाद हम उसमें ऐड कर देंगे पानी। तो पानी हमने यहाँ पे लगभग 50 एम एल के करीब ऐड किया है, यानी चार बड़े चम्मच आपको यहाँ पे पानी यूज़ करना है और स्मूथ सा पेस्ट बना लेना है। तो आप देख सकते हैं पेस्ट बनकर बिल्कुल तैयार हो चुका है। स्मूथ सा पेस्ट बनाने के बाद हम इसे एक बर्तन में साइड में निकाल लेंगे। तो इस प्रकार से बैटर को हमने साइड में निकाल लिया है। अब हम उसमें ऐड करेंगे फिर से थोड़ा सा पानी। तो लगभग 300 हंड्रेड एम एल यहाँ पे हमने पानी फिर से यूज़ किया है। तो टोटल हमने 350 एम एल के करीब पानी यूज़ किया है। उसके बाद हम बैटर को थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम उसमें ऐड कर देंगे वन टीस्पून के करीब नमक। तो दो छोटे चम्मच नमक हमने यहाँ पे ऐड किया है। साथ ही में ऐड करेंगे दो टी बी एस पी के करीब चावल का आटा। उसी के साथ हम यहाँ पे ऐड कर देंगे दो टी बी एस पी के करीब सूजी।
सूजी को ऐड करने के बाद हम बैटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे पाँच मिनट के लिए। याद रखिए, इसमें कोई भी गुठलियाँ या लम्स नहीं रहने चाहिए। तो बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर चुके हैं हम इसे। अब हम इसे ढक्कन लगाकर पाँच मिनट के लिए साइड में रख देंगे। तो लगभग यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, हमने ढक्कन हटा दिया है। इसके अंदर जो भी सूजी हमने ऐड की थी, वो पाँच मिनट के बाद जो है बिल्कुल अच्छे से फूल चुकी है। तो अब हम डोसा बनाना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए हमने इस प्रकार से एक छोटा सा पैन लिया है और उससे थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है। अब हम थोड़ा एक चम्मच बैटर लेके इसके अंदर ऐड कर देंगे और चम्मच की मदद से इसे स्प्रेड कर लेंगे। अब थोड़ी देर बाद हम उसमें स्प्रिंकल करेंगे थोड़ा सा ऑयल। इस प्रकार से हमने थोड़ा सा ऑयल बीच बीच में स्प्रिंकल किया है। इसके बाद हम इसे पलट देंगे। तो हमने इसे पलट दिया है और दूसरी साइड से भी हल्का सा सेक लेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया जाली आ चुकी है हमारे डोसे को और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। साथ ही में ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें रेड पम्पकिन ऐड किया है। तो आप लोग ज़रूर इस रेसिपी को एक बार ट्राई करिए। अब इसी प्रोसेस को रिपीट करते हुए हम बाकी के बचे हुए डोसे बना लेंगे इस प्रकार से। बीच बीच में थोड़ा सा ऑयल स्प्रिंकल करेंगे और इसे पलट देंगे। बहुत ही बढ़िया जाली आ चुकी है हमारे डोसे को और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है। तो अब हमने इसे सर्विंग कर दिया है इस प्रकार से। तो पोटैटो की सब्ज़ी के साथ और कोकोनट चटनी के साथ आप इसे सर्विंग कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लुक आया है हमारे रेसिपी को। अगर आपको हमारी रेसिपी थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।